Hi friends, welcome back to the channel. दोस्तों, मैं देवी प्रसाद अपने सारे दर्शकों को इस नए एपिसोड पर स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं मेरे पूरे दर्शक, हमारे चैनल के सारे व्यूअर्स सेफ हैं, सुरक्षित हैं। और मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा पूरे भारतवर्ष को, पूरे विश्व को इस कोरोना महामारी से जल्दी मुक्ति मिले और हम सब लोग अच्छे जीवन को एक नए सिरे से जीने के लिए प्रतिबद्ध रहे। ठीक है, तो आप जो भी सेफ्टी गाइडलाइंस आपको दिया गया है, बोला गया है, उसे स्ट्रिक्टली फॉलो करें। ठीक है, ऐसा नहीं कि मैं कहीं भी बाहर आ, आ रहा हूँ, जा रहा हूँ, प्लीज़ फॉलो करें। ठीक है, ये हमारे लिए है और हमारे लिए कितने डॉक्टर्स, कितने नर्सेज, पुलिस ऑफिशियल, सारे लोग हमारे लिए अच्छा काम कर रहे हैं। तो हम लोग कुछ डेडिकेटेडली उनके लिए रिपे लाइक उनके लिए भी कुछ करना चाहिए जो कि हमें घर रह के ही हो सकता है। ठीक है, प्लीज़ ये फॉलो करें। दूसरी बात, जो लोग नए जुड़े हैं हमारे साथ उनको भी welcome करना है। आइए, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। और जो भी हमारे साथ नए जुड़े हैं उनको इस चैनल के माध्यम से हम लोग अच्छा एक कनेक्टिविटी देंगे, गाने के माध्यम से ज़िंदगी को समझने के लिए एक अच्छा एक ज़रिया बनाएंगे, ये भी प्रॉमिस है मेरा। चलिए दोस्तों, इस सेशन में हम परफॉर्म करेंगे मेरे गुरुजी के द्वारा प्रस्तुत किया गाना। गाने का नाम है Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं, Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं, किस कदर चोट खाए हुए हैं। Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं, Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं, किस कदर चोट खाए हुए हैं। मौत ने हमको, हाँ मौत ने हमको, मौत ने हमको मारा है और हम जिंदगी के सताए हुए हैं। Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं। ऐ दहत अपने बस्ती से कह दे, दाग लगने न पाए कफन को। ऐ दहत अपने बस्ती से कह दे, दाग लगने न पाए कफन को। आज ही हमने, हो आज ही हमने, आज ही हमने बदले हैं कपड़े, आज ही हम नहाए हुए हैं, आज ही हमने बदले हैं कपड़े, आज ही हम नहाए हुए हैं। Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएं।
सुर्ख आँखों में काजल लगा है, रुख पे वादा सजाए हुए हैं। सुर्ख आँखों में काजल लगा है, रुख पे वादा सजाए हुए हैं। ऐसे आए हैं, हो ऐसे आए हैं, ऐसे आए हैं मैयत पे मेरी, जैसे शादी में आए हुए हैं। ऐसे आए हैं मैयत पे मेरी, जैसे शादी में आए हुए हैं। Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएँ, Ishq Mein Hum Tumhein Kya बताएँ, किस कदर चोट खाए हुए हैं। मौत ने हमको मारा है और हम जिंदगी के सताए हुए हैं। Thank you friends कुछ समय देने के लिए। मैं इस गाने को एक दो बार रिकॉर्ड कर चुका हूँ, बट अभी जब मैं बैठ के एक और वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, तो जब वो गाना मैं गा रहा था, दिल में ये गाना अंदर ही अंदर ट्यून बज रहा था, ठीक है। पता नहीं मेरे गुरुजी के गाने हर वक्त मेरे दिल में बोलते हैं, मैं किसी दूसरे सिंगर का गाना भी गाता हूँ तो SonuNigam जी का गाना मेरे दिल में बसता है। तो ऐसा कई दफ़ा होता है कि मैं उनके तरफ, उनके गाने की तरफ हर वक्त मेरा रुचि रहता है। तो इसीलिए मैं तुरंत, अ, उठा कि एक मेरे गुरुजी को भी डेडिकेशन होगा, क्योंकि उनके लिए एक गल-, एक लाइन गाना भी एक गुरु दक्षिणा की तरह होता है। तो मैंने सिर्फ इसे रिकॉर्ड किया, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये थोड़ा बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। अगर कुछ गलतियाँ रहेंगी तो आप, अ, मेरे मालिक हैं, आप मुझे बोल सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लाइव सीरीज सिंगिंग में गलतियाँ होंगी तो आप मुझे कमेंट्स में लिखें कैसा लगा आपको ये गाना, और आप प्लीज़ परफॉर्म करें, ठीक है। इस गाने को परफॉर्म करें, बहुत ही प्यारा song है और आप इसे हर लाइन में, हर वर्ड में ज़िंदगी की तरफ एक रुझान की तरह आप इस गाने को यूज़ कर सकते हो। इसमें बहुत सारे मीनिंग है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मुझे अभी इजाज़त दें, मैं किसी और गाने को प्रैक्टिस करूंगा। तब तक आप इस गाने को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा जाने से पहले, इस चैनल में मेरा जो मकसद था, मैं हर वक्त खुल के बोलता हूँ, मकसद यही था कि आप अपने लिए कुछ कीमती समय निकालें, क्योंकि अक्सर यही होता है कि हम ज़िंदगी में इतना व्यस्त रह जाते हैं कि हम अपने को ही नहीं समझ पाते हैं, मुझे क्या चाहिए, मेरे दिल को क्या चाहिए, क्यों मुझे सुकून नहीं मिलता है। तो गाना एक ऐसा ज़रिया है जो आपको कुछ सुकून दे सकता है, ठीक है। ये मेरा मानना है, इसमें कोई, अ, फोर्सफुली मैं नहीं बोलता हूँ, बट स्टिल आप अगर इस गाने को या कहीं पे भी बैठ के एक दो गाने सुनेंगे और कुछ बोलेंगे तो आपको ज़िंदगी में एक अजीब सी खुशी महसूस होगी और आपको एक फुलफिलमेंट दिखाई देगा। इसीलिए मैं बोलता हूँ, आप जब भी गाना सुनते हैं तो एक दो बार परफॉर्म करें और अंदर ही अंदर एक सुकून को महसूस करें जो कि आपको भगवान का एग्जिस्टेंस आपके अंदर दिखाई देगा। ठीक है, जाने से पहले फिर से सारे लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, सेफ्टी मेजर्स का जो भी कोविड नाइन्टीन के समय हमें बोला गया उसे ख्याल करें, माँ पिताजी के साथ अच्छे से रहें, उनका सेवा करें, ठीक है, और मुझे इजाज़त दें। ठीक है, चलिए दोस्तों, बातें तो बहुत सारी करनी है, किसी दूसरे एपिसोड में करेंगे। ठीक है, अभी के लिए इतना ही। Keep watching and happy singing. Bye bye.